नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। मेष राशि वालों, किस उम्र में आपकी किस्मत के ताले खुलते हैं और अगर भाग्योदय नहीं हो पा रहा है तो क्या करें? जीवन में बहुत ज़्यादा संघर्ष है तब क्या करें? आज हम आपको यही बताएंगे। देखिए, मेष राशि अग्नि तत्व की राशि है और मेष राशि का स्वामी स्वयं मंगल है। सूर्य मेष राशि में उच्च के होते हैं। हम बात कर रहे हैं आपके किस्मत की, तो उसके पहले जान लेते हैं कि जीवन में अगर संघर्ष है तो पहले उसे कम करें, क्योंकि जीवन का संघर्ष जैसे ही कम होगा, खत्म होगा, आपका भाग्योदय भी हो जाएगा। तो सबसे पहले तो ये मान लें, ये आपको जानना जरूरी है कि कुंडली के जो मूल त्रिकोण होते हैं ना भाग, इनके स्वामी लग्न पाँच नौ खाने के स्वामी बताते हैं कि जीवन में संघर्ष कितना होगा। अब पांचवा खाना सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। इसे संतान का खाना, बुद्धि का खाना, भाव और इसके स्वामी को मजबूत होने से जीवन का संघर्ष कम हो जाता है। और पांचवा भाव मजबूत हो तो ऐसी दशाओं में कम प्रयास में बहुत सफलता भी मिलती है। लेकिन पंचम भाव अगर कमजोर हो गया तो ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, छोटी-छोटी चीज़ों में स्ट्रगल करना पड़ता है। अगर आप मेष राशि के हैं, आपके जीवन में बहुत संघर्ष है, तब आप क्या करेंगे? एक तो नियमित रूप से भगवान सूर्य को प्रणाम किया करें। अगर आपके पास समय है, आप ऐसा कर सकते हैं तो भगवान सूर्य को जल अर्पित किया करें और वहीं पर खड़े होकर आप चाहें तो हनुमान चालीसा का पाठ करें। लेकिन अगर आप बच्चे हैं, आप पढ़ाई लिखाई करते हैं, तब ऐसे में आप क्या करेंगे, भगवान सूर्य को प्रणाम कीजिए और गायत्री मंत्र का जप नियमित रूप से कीजिए। आपकी जितनी इच्छा उतना ही बार करें, लेकिन करें जरूर। और साथ ही गुरुवार के दिन किसी भी धार्मिक स्थान पर, यानी आप जिस भी धर्म को मानते हैं ना, उस धार्मिक स्थान पर जाइए और जाकर प्रार्थना शुरू कर दीजिए। देखिएगा आपका जीवन का संघर्ष धीरे-धीरे खत्म हो जाएगा। अब हम बात करेंगे आपको किस उम्र में किस्मत का साथ मिलता है, लेकिन उसके पहले जान लेते हैं आपको संपत्ति का लाभ किस उम्र में होता है और धन का लाभ किस उम्र में होता है। देखिए, धन के बात करें तो मेष वालों के कम उम्र में ही धन मिलने के योग बन जाते हैं, जैसे कि उन्नीस, अट्ठाईस, सैंतीस, पचपन, यानी nineteen, twenty eight, thirty seven, fifty five year में आकस्मिक रूप से बहुत धन मिलने के योग बनते हैं। और ये धन और कोई नहीं देता, बल्कि ये खुद अपनी मेहनत से पाते हैं, अपनी काबिलियत से पाते हैं। अगर आपको लगे कि धन आने में तो दिक्कत हो रही है, तब माँ लक्ष्मी को मनाइए। करेंगे क्या? गुलाब का इत्र की एक छोटी सी बोतल ले आए, शीशी, रोज रुई में लगाकर थोड़ा सा माँ लक्ष्मी के चरणों में अर्पित किया करें और बाद में उस रुई को अपने पॉकेट में रखकर आप अपने कार्य करें। देखिएगा किस्मत का साथ मिलने लगेगा, धन आने लगेगा। अब हम आपको बताएंगे किस उम्र में आपको संपत्ति का फायदा होता है। देखिए, मेष वालों को अपना घर, संपत्ति उम्र के 22, 40 और अंठावनवें ईयर में, यानी 22, 40, 58 साल में अपना मकान या प्रॉपर्टी होने का लाभ मिलता है। अगर संपत्ति का फायदा नहीं हो पा रहा हो तब आप शिव जी को मनाइए, सही प्रयास कीजिए, आसानी से संपत्ति का लाभ होगा। तो आज हमने आपको तमाम चीज़ें बताई, जीवन का संघर्ष कैसे कम करें, यहाँ पर किस ग्रह को मजबूत करना है, धन के लिए कौन से ग्रह को ठीक करना है और प्रॉपर्टी के लिए किस देव को मनाना है। आपके जीवन में जो आपको लगता है कि उसको ही ठीक करना है तो आप उसे ही ठीक करें, ये बेहतर होगा। हम आपसे विदा लेते हैं। अगर पसंद आ रहा हो तब लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा और हमें आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। हर हर महादेव, धन्यवाद।